हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अभी सिचुएशन बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, यहाँ तो बहुत ख़राब है। आप अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखना। आपके यहाँ पे सिचुएशन क्या है मुझे कमेंट करके बताना। आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से जॉब अपडेट। यहाँ पे बहुत सारी पोस्ट के लिए बहुत सारे क्वालिफिकेशंस Eligible है। अगर आप भी Eligible हो तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, सारी चीजें बताऊंगा किस तरीके से अप्लाई करना है और क्या प्रोसीजर है। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको career guidance and job updates के रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने के साथ साथ वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और अगर आपका कोई दोस्त Eligible है तो उसको भी बताना इस जॉब अपडेट के बारे में। नाउ अपडेट के बारे में बात करते हैं। सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से अपडेट है। सबसे पहले नोटिफिकेशन नंबर 01/2021 है और यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीजें पहले आपको बता देना चाहूंगा। सबसे पहले ये जो अपडेट है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर अपडेट है, मतलब कि जॉब जो रहेगी वो परमानेंट नहीं होगी, सैलरी आपको डिसेंट मिल जाएगी लेकिन टेम्पररी आपको काम करना होगा। दूसरा, यहाँ पे जो है डायरेक्टली इंटरव्यू रखा गया है, यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं है, लेकिन ये वॉक इन इंटरव्यू है। आपको चेन्नई विजिट करना होगा। अगर आप चेन्नई या उसके आसपास से बिलोंग करते हो तो आप बिल्कुल वीडियो को एंड तक देखिए, लेकिन अगर आप चेन्नई ट्रैवल नहीं कर पाओगे तो आप यहाँ पे वीडियो छोड़ सकते हो, लेकिन लाइक जरूर से कर देना। और यहाँ पे आपको कुछ बताना चाहूंगा, Quantitative Aptitude के फुल कोर्स पे अभी ऑफर चल रही है। 1099 में आपको यहाँ पे पूरा कोर्स मिल जाएगा, जिसके अंदर video lectures, mock test, e books and extra practice questions भी मिल जाएंगे। सो, अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो 1099 में लिमिटेड टाइम ऑफर है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप चेक कर सकते हो। और अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो जल्दी से एनरोल कर लेना, लिमिटेड टाइम ऑफर है। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स अवेलेबल है। नाउ सबसे पहले वॉक इन इंटरव्यू की डेट्स क्या है वो देख लेते हैं। तो 27 अप्रैल एंड 29 अप्रैल दो डेट्स इन्होंने दी हुई है। सबसे पहली जो है 27 वाले, उसके अंदर 17 नंबर से 29 नंबर की जो पोस्ट है वो वाले 27 अप्रैल को जाएंगे और 29 अप्रैल के लिए 1 नंबर से लेके 16 नंबर की जो पोस्ट है वो जाएंगे। सो यहाँ पे सारे डिस्कस करेंगे हम, लेकिन आपको यहाँ पे बता दूं 9 बजे आपको जाना होगा अगर आप यहाँ पे अप्लाई कर रहे हो। नाउ सबसे पहले आपके काम की जो पोस्ट है वो शुरू होती है 8 नंबर से, जिसमें Project associate की पोस्ट है, जहां पे bachelor's degree in civil engineering वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ पे सीजीपीए 8.0 से ज्यादा है तो इन्होंने डिजायरेबल में कहा है कि आपके सिलेक्शन सिलेक्ट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। यहाँ पे 25,000 प्लस एचआर आपको मिल जाएगा, 6 मंथ्स के ड्यूरेशन के लिए ये जॉब रहेगी। उसके बाद यहाँ पे बैचलर्स डिग्री मैकेनिकल के लिए सेम कंडीशन, सीजीपीए 8 पॉइंट या उससे ज्यादा होंगे तो चांसेस ज्यादा है आपके सिलेक्शन के। 6 मंथ्स 25,000 प्लस एचआर है। अब यहाँ पे मैं जो सिलेक्शन बोल रहा हूं इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ परसेंटेज को देख के सिलेक्शन आपका हो जाएगा, ये एक डिजायरेबल क्राइटेरिया है, ये आपकी जो सिलेक्शन होने की प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ा देगा।
उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं Project associate की पोस्ट है, M.Sc अगर आपने किया है केमिस्ट्री फिजिक्स के साथ आप अप्लाई कर सकते हो। और उसी के अंदर B.Tech अगर आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग से किया है आप अप्लाई कर सकते हो, 25,000 प्लस एचआरए आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे उसके बाद की जो पोस्ट है वो केमिकल इंजीनियरिंग के लिए सेम सैलरी है। एंड उसके बाद लेदर टेक्नोलॉजी में अगर आपने किया है B.Tech तो आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद 13 नंबर पे जो है B.Sc फिजिक्स केमिस्ट्री अगर आपने किया हुआ है, बायोफिजिक्स से किया है, बायोटेक्नोलॉजी बायोकेमिस्ट्री, तो आप अप्लाई कर सकते हो। उसके अंदर 20,000 प्लस एचआरए आपको मिल जाएगा और ड्यूरेशन 1 ईयर है। अब जितने भी ये जो ड्यूरेशन है वो अभी के लिए इन्होंने बताया हुआ है, ये एक्सटेंड भी हो सकते हैं, ये इन्होंने लास्ट में टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे अगेन B.Sc केमिस्ट्री के लिए पोस्ट है, तो 14 नंबर की 15 नंबर की जो पोस्ट है वो B.Sc केमिस्ट्री वालों के लिए, 16 पे B.Sc जूलॉजी के लिए है। एंड इसके बाद 17 पे आ जाते हैं ग्रेजुएट डिग्री। अगर आपने कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन से ग्रेजुएट डिग्री हासिल की है आप अप्लाई कर सकते हो, 18,000 प्लस एचआरए आपको मिल जाएगा। यहाँ पे बीसीए वाले अप्लाई कर सकते हैं, B.Tech वाले अप्लाई कर सकते हैं, B.Sc वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो you can try 18,000 plus HRA मिल जाएगा, एक साल के लिए ये जो है कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। उसके बाद यहाँ पे साइंटिफिक एडमिनिस्ट्रेटिव साइंटिस्ट की जो पोस्ट है, अगेन यहाँ पे कंप्यूटर साइंस की पोस्ट है और स्टैटिस्टिक्स इन्होंने मांगा है, B.Sc अगर आपने किया है आप अप्लाई कर सकते हो और यहाँ पे 18,000 प्लस एचआरए आपको मिल जाएगा। उसके बाद सेम साइंटिफिक एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की पोस्ट है, अगर आपने बीकॉम किया हुआ है किसी भी यूनिवर्सिटी से आप अप्लाई कर सकते हो, यहाँ पे एक साल के लिए 18,000 प्लस एचआरए आपको मिल जाएगा। अगर आपने BBA किया हुआ है, बीकॉम किया है तो 20 नंबर की जो पोस्ट है वो आपके लिए। अच्छा, ये जो मैं नंबर आपको बोल रहा हूं हर पोस्ट के साथ, इसका मतलब आपको ये ध्यान रखना है कि आपका Walk in Interview कौन सी डेट को होगा। 1 से 16 हम डिस्कस कर चुके हैं, उसकी डेट 29 अप्रैल है। नाउ जो हम 17 के बाद डिस्कस कर रहे हैं, सारी जो है पोस्ट उनके लिए इंटरव्यू 27 अप्रैल को है। सो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, अगेन कंटिन्यू करते हैं। 21 पे जो है B.Sc फिजिक्स वालों के लिए है, इवन B.Tech अगर आपने मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंटेशन से किया है आप अप्लाई कर सकते हो। सैलरी कम होगी इस बार B.Tech के लिए। तो अगर आप B.Tech मैकेनिकल सिविल इन ब्रांचेस से हो तो आप ऊपर जो मैंने पोस्ट बताई है उसमें अप्लाई कर देना। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो अगेन बीसीए वालों के लिए वैकेंसी बीकॉम के लिए है, 18,000 plus HRA scientific administrative assistant 22 number की पोस्ट है। उसके बाद 23 नंबर पे आ रही है ग्रेजुएट डिग्री बीसीए वालों के लिए है, 23 भी सेम है, 24 भी सेम है, इवन 25 भी सेम है। एंड उसके बाद यहाँ पे 26 पे अगेन बीकॉम वालों के लिए वैकेंसी है। एंड लास्ट में 27, 28 एंड 29 की अगर हम बात करें तो 27 पे ग्रेजुएट डिग्री हिंदी डिसिप्लिन है, 28 पे जो है 3 साल का डिप्लोमा अगर सिविल से किया है आप अप्लाई कर सकते हो, 20,000 प्लस एचआरए आपको इसमें मिल जाएगा। 29 नंबर की जो है B.Sc degree in any discipline, अगर आपने B.Sc किया है चाहे किसी भी डिसिप्लिन से किया हो आप अप्लाई कर सकते हो, 1 ईयर के लिए 18,000 प्लस एचआरए पर मंथ आपको मिल जाएगा। सो ये थी टोटल 29 पोस्ट जिसमें आपके काम की जो थी वो मैंने आपको बता दी है हर एक स्क्रीनशॉट के साथ। नाउ अप्लाई करने की प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं। आपको कुछ भी भेजने की जरूरत नहीं है, ना ही आपको यहाँ पे कुछ ऑनलाइन सबमिट करने की जरूरत है। आपको सिंपली एक फॉर्म दिया हुआ है वो फिलअप करना है। ये आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मिल जाएगा, लास्ट पेज पे ये फॉर्म को फिलअप कर देना जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करते हो।
साथ ही साथ रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स को कैरी करना उस दिन आपका जब वॉक इन इंटरव्यू हो, और हर एक का original as well as self attested copy रखना, इन केस अगर सबमिट करने को कहा जाए तो आपके पास ये चीजें रेडी होनी चाहिए। सो ये बेसिक सी प्रोसेस है। अच्छा, यहाँ पे आपको दो अपनी पासपोर्ट साइज कलर फोटोकॉपीज भी रेडी रखनी है, इस फॉर्म के साथ आपको अटैच कर देना है। सो ये है अप्लाई करने की प्रोसेस, या फिर ऐसा कहे वॉक इन इंटरव्यू के लिए यहाँ पे प्रिपरेशन आपको करनी होगी। और यहाँ पे अप्लाई करने के लिए कोई भी फीस नहीं है, बिल्कुल भी जीरो। आपको यहाँ पे डायरेक्टली फॉर्म को डाउनलोड करना है, फिलअप करके पहुंच जाना है, इतना सिंपल है। सो आई होप आपको ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी। एप्टीट्यूड कोर्स के बारे में मैंने आपको शुरुआत में बताया था, वो आपके भी काम का है, तो चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स अवेलेबल है। सो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी एंड जो भी अप्लाई कर रहा है मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि डेली बेसिस पे आपको इस चैनल पे career guidance and latest job updates के रिलेटेड वीडियोस मिल जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।